बाघ और हाथी। जंगल हमें अनोखा और सुंदर लगता है, पर जंगल की शान है बाघ और हाथी। ये अपनी अपनी तरह से जंगल की सुंदरता और रोमांच को बढ़ाते हैं। शायद इसीलिए पुराने जमाने की कहानियों और लोक कथाओं में भी बाघ और हाथी का बार-बार वर्णन मिलता है। ज्यादातर कहानियों में उनके बल और प्रभाव की प्रशंसा होती है। बाघ इतना चुस्त, फुर्तीला और बलशाली जानवर है कि शायद ही जंगल का कोई और जानवर इसका मुकाबला कर पाए। बाघ की पहचान इसकी काली धारियाँ हैं, जिनके कारण ये धारियों वाला जानवर भी कहलाता है। अंग्रेजी में इसे टाइगर कहते हैं। बाघ की एक और खासियत इसका पारिवारिक जीवन है। ये अपनी पत्नी और बच्चों से बहुत प्यार करता है। यूँ शिकार तो ज्यादातर बाघिन करती है और वही बच्चों को शिकार करने लायक तथा आत्मनिर्भर भी बनाती है। बाघ छोटे मोटे जानवरों की तो परवाह ही नहीं करता, वे तो उसकी एक गर्जना से ही थरथरा जाते हैं। हाँ, जंगली सुअर या हाथी उसे चुनौती दें तो कई बार भिड़ंत बड़ी रोमांचक हो जाती है। कभी-कभी दो बाघ भी आपस में भिड़ जाते हैं। ऐसी हालत में जब तक एक खत्म ना हो जाए या मैदान छोड़कर भाग ना जाए, तब तक मुकाबला चलता रहता है। दोनों चाहे कितने ही लहूलुहान क्यों ना हो जाएँ, लड़ाई नहीं थमती। आज जंगल के राजा बाघ पर संकट मंडराता जा रहा है। गिर और कान्हा सहित बहुत से अभ्यारण्यों में बाघों की संख्या तेजी से घटती जा रही है। आदमी छल बल से उन्हें मार देता है। अगर ऐसा ही चलता रहा तो बाघ, जिन्हें भारत की शान कहा जाता है, वे केवल किस्से कहानियों में ही रह जाएँगे। बाघ की तरह हाथी भी बेहद बुद्धिमान और बलशाली जानवर है। इसकी शान का भी जवाब नहीं। बाघ की तुलना में ये काफी विशाल जानवर है, जिसे आते देखकर लगता है जैसे कोई छोटा मोटा पहाड़ चला आ रहा हो। पर हाथी बड़ा अनोखा जानवर भी है। छोटे छोटे बच्चों को सूंड से उठाकर अपनी पीठ पर बैठा लेना और फिर सवारी का पूरा आनंद देना इसे बड़ा पसंद है। ऐसे समय हाथी की आँखों में भी बड़ी गहरी ममता देखी जा सकती है। यूँ सर्कस में ये एक से एक बड़े अजूबे दिखाता है। किसी बड़ी से बड़ी बाधा या मुश्किल से ये नहीं घबराता। हाथी में धैर्य भी है, बल भी और बुद्धि भी। इसीलिए ये सभी का लाडला जानवर है और हर जगह इसे बहुत सम्मान दिया जाता है।
हाथी जितना बलशाली जानवर जंगल में कोई और नहीं। यहाँ तक कि बाघ से भी भिड़ंत हो जाए तो वो भी इसका सामना करने से घबराता है। हाथी अपनी ओर से किसी को कम ही तंग करता है, पर जब कोई उसे बिना बात परेशान करे तो वो उसे छोड़ता भी नहीं। हाथी एक पारिवारिक ही नहीं, सामाजिक जीव भी है। बड़े बड़े झुंडों में रहना इसे पसंद है। इसीलिए तीस तीस चालीस चालीस हाथियों के झुंड जंगल में आसानी से मिल जाते हैं। इतना बलशाली जानवर हाथी अक्सर आसानी से महावत के काबू में आ जाता है। कोई महावत हाथी को कैसे काबू में लाता है और उससे मनचाहे काम करा लेता है, इस पर भी बहुत खोजबीन हुई है। बहुत से ऐसे शब्द हैं जिन्हें महावत हाथी को सिखा देता है। वे शब्द बोलने पर हाथी वही काम करता है जो महावत चाहता है। जैसे त्रे कहने पर वो लेट जाता है, उठ कहने पर उठता है। किसी को सूंड के सहारे पीठ पर बैठाने के लिए भी शब्द हैं और पानी पीने, नहाने के लिए भी। हाथी बुद्धिमान और शांति प्रिय जानवर है। इसकी मस्ती भरी चाल दर्शकों को मुग्ध करती है। इसलिए 26 जनवरी की परेड में हाथी ज़रूर आते हैं। जब महावत इसके सुंदर शरीर पर चित्रकारी करते हैं तो इसकी छटा देखने लायक होती है। पानी में नहाना इसे बेहद पसंद है। कभी-कभी तो ये घंटों नदी या तालाब में घुसकर नहाते हैं। हाथी की उम्र लंबी होती है। आमतौर से इसका जीवन डेढ़ सौ से दो सौ वर्ष तक माना जाता है। अपने लंबे जीवन में ये आदमी का खूब साथ निभाता है और बड़े-बड़े काम कर दिखाता है। नदी किनारे लकड़ी के भारी भारी लट्ठों को ले जाने का काम अक्सर हाथी ही करते हैं। अकेला हाथी कई आदमियों के बराबर काम कर लेता है। हाथी और बाघ सिर्फ़ जंगल की ही शान नहीं, हम मनुष्यों के जीवन की भी शान और शोभा हैं। आज वे संकट में हैं, ये चिंता की बात है। हम सबको उनके संरक्षण के लिए मिलजुल कर प्रयास करना चाहिए। संदेश, पर्यावरण संरक्षण के लिए मिलजुल कर प्रयास करना चाहिए।